जहें दोस्तों आदे मातरन तो भई हमारे पास अब फाइनली ड्रीम गर्ल 2 के तीसरे दिन का डेटा भी निकल कर सामने आ गया है और ये तीसरे दिन का डेटा आपको यकीन नहीं होगा जानकर काफी जादा स्ट्रॉंग है काफी जादा एहम है आईश्मान खुराना के लिए मूवी बहुत जादा जरूरी थी हर लिहास से जरूरी थी वो इसलिए जरूरी थी तो कि आईश्मान खुराना की पिछली करीब चारिक फिल्में एक बहुत बुड़ी फ्लॉप रही थी और अब्वियस सी बात है जब किसी बड़े एक्टर की यू कहें आईश्मान खुराना जैसे प्रॉमिसिंग एक्टर की जब इतनी मूवी लगातार फ्लॉप होती है तो कहीं न कहीं एक ऐसा सावले निशान लग ज 35 करोड रुपे मातरस मूवी का बजट था कहानी से लबरेज थी ये मूवी लोगों गुदगुदा रही थी वर्ड आफ मौफ पॉपलिसिटी भी अच्छी खासी हुई तो अब उसका सीधा सीधा फायदा हमको उसकी एडवांस बुकिंग के उपर भी देखने के लिए मिल पहले दिन का भी नहीं था अगर मैं गलत नहीं हूं तो तो वही चार करोड रुपए का इसने एडवांस बुकिंग केलेक्शन निकाला है करीब देड़ लाग के करीब इन्होंने टिकेट बेचे हैं काफी अच्छे नमर ओफ टिकेट बेचे हैं और सबसे बड़ी बात 220 र कलेक्शन है वो ड्रीम गर्ड टू ने अपने एडवांस बुकिंग कलेक्शन से ही निकाल लिया है जो की काफी ज़्यादा अच्छा कलेक्शन है अगर आप तीसरे दिन मतलब कि संडे का इसका कलेक्शन देखे तो वही संडे को यह सोला करोड रुपए और सकती है प्लस मा करीब करीब 10-15% का जब दिखाया है अचला क्राण कि इसका मेंट होना है कल कल में पता चलेगा कि मूवी किस तरह का परफॉर्मस दे रही है किस तरह की कांटेंट अपने को दे रही है और किस तरह से ये लोगों के सामने अपने आपको प्रोजेक्ट कर रही है मंडे टेस्ट में अधिकतर मूवीज फेल हो जाती है आप देखना होगा कि ड्रीम गर्टू कितनी स्ट्रॉंग होकर यहाँ पर अपनी जगे को बनाये रखती है टोटल कलेक्शन की बात करें तो आप देख सकते हैं 41 करोड रुपर का कलेक्शन पहुंच चुका है और जैसा कि मैंने आपको बताया कि 35 करोड रुपर इस मूवी का बजट था 2-6500 स्क्रीन के उपर यह लीज हुई थी तो ऐसे में क्या इस मूवी को वह हमें जाने के बाद में OTT के ऊपर भी काफी अच्छे तारफा बिख जाती है क्योंकि इनकी जो repetitive value रहती है मूवी को बार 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 देखने की जो value रहती है वो काफी जाता रहती है अभी कुछ दिनों पहले ही मैं अपने दोस्के घर पंचा तो वो dream girl देख रहा था विकी डोनर भी वो देखता ही रहता है पता नहीं किस प्रकार की मान सकता अच्छा शुब मंगल जादा साफदान नहीं देखता खेर जो भी हो तो यहाँ पर इस तरह का कुछ आकड़े जो है वो निकल कर सामने आ रहे है और यह आकड़े यह बताने के लिए बया करने के लिए काफी है कि dream girl 2 एक अच्छी शुरुआत मिल गई है बस देखना है होगा कि इसका lifetime collection अब कितने band होता है क्या कहना है आप लोगा इस बारे में कमेंट सेक्शन आपके लिए खुला हुआ है लिक के जरूर बताईएगा मेरे इस वीडियों फिलालत नहीं जैहें चैपार